आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्रिस्मिस स्पेशल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट स्पॉंजी मॉइस्ट केक जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है और यह हमने बिना ओवन के बिना अंडे के कड़ाई में ही बनाया है बिल्कुल देशी तरीके से आप भी यह ऐसे बना सकते हैं क्रिस्मिस स्पेशल आप कुछ कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा यह सॉफ्ट है और जो हमने इस पर क्रीम यूज की है वह बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मुह में घुल जाने वाली क्रीम बना कर तयार की है बिना बीडर के बिना किसी विप क्रीम के हम करते हैं इस रेसिपी को हेलो फ्रेंद्स मैं सोनी सोनी फूर्ट स्टैल में आपको बहुत-बहुत सागत है केक मनाने के लिए सबसे प्यां कड़ाई गया इसपी रखी है उसमें एक कटोरी में नमक डाल दिया है और एक जाली या स्टेंड उसमें लगा दीजिए या आप चा आप चाहें तो यहांट पिलकुल नहीं होना चाहिए इसे दो मिनट के लिए हम अच्छे से फेट लेंगे बिलकुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप चाहें तो यहां पिंगला हुआ बटर भी आप भी यूज़ कर सकते हैं आपकी चोईस है आपको क्या यूज़ करना है अब एक चलने लगाएंगे इस पे और जो ड्राइ इंग्रीडेंट है वो लेंगे तो डेड़ कप में यहां मैदा ले रही हूं एक कप और आधा कप यानि कि टोटल डेड़ कप मैंने मैदा लिया है तीन चुथाई कप मैंने यहां पाउडर शुगर लिया है आपके पास पाउडर शुगर नहीं है तो आप चेनी को मिक्सी में पीश सकते हैं एक चंबच में ने यहां बेकिंग पावडर लिया है एक चथाइ छोटे चंबच बेकिंग सोड़ा लिया है इसे अच्छे से चाल लेगे सबी चीजों को अच्छे से चालना बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है चाल लेते हैं और जो बाकी इसमें बच गया है उसको हम अलग कर लेंगे देखी अब इसे हम विस्कर के साथा से या आप चम्मच से इसे स्पैचुला से अच्छे से मिक्स कर सकते हैं सभी चीजों को अब मैंने यहां तीन चुथाई कप दूद लिया है तो थोड़ा थोड़ा दूद हम डाल दे जाएंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर दे जाएंगे एक ही डायरेक्शन में हम सभी चीजों को मिक्स करना है देखी थोड़ा सा दूद और डाल देंगे हम तो टोटल तीन अच्छे से देख पाएंगे आप बहुत अच्छे से स्मूथ बैटर बनकर तयार हुआ है अब मैंने यहां एक केक टिन ली है अच्छे से तेल से घी से आप ग्रीस कर लीजिए और इसमें मैंने पेपर लगाया है कोई भी आप नोर्मल पेपर ले सकते हैं या बटर पेपर इसको रख देंगे दो से तीन बार इसे अच्छे से टैप करेंगे तो कडाय भी अच्छे से गरम हो गई है अब हम केक टिन इसमें रख देंगे और इसे अच्छे से ढख देंगे करीब करीब 35-40 मिनिट तक हम इसे बेक करेंगे एक बार 30 मिनिट के बाद आप इसे चेक कर स हैं अगर आपको लगे कि इस वह उपल पांच मिनिट आप और इसे छाति है चीक मिनिट हो गई है तो चेक कर लेते हैं एक बना है के नहीं संप्सक्राइब तो एक ठोट पीक लेंगे तो इसमें डालके देख लेंगे डेख हैए अइक बारोर दिखा रहे हैं मैं आपको toothpick एकदम clean है तो ये बेक अच्छे से हो गया है अब हम इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए देखे केक अच्छे से ठंडा हो गया है आप देख पा रहे होंगे इसके किनारे बिल्कुल अच्छे से अलग हो गए हैं अगर आपको लगे किनारे अलग नहीं है तो आप चाको की सायता से इसे अलग कर सकते हैं ये बहुत यासानी से अलग हो जाएंगे और अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं टैप कर लेंगे थोड़ा सा देखिए बहुत ही आसानी से ये निकल गया है अब जो हमने पेपर लगाया है उसे हम निकाल लेते हैं हाराम से पेपर निकल जाएगा और आप देख पारे होंगे बहुत ही अच्छे से केक बेख हुआ है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉंजी ये केक बना है देखिए और बिल्कुल क्लीन भी है तो अब हम इसे चाकू की साहता से इसके दो भाग कर लेंगे देखिए हलका हलका चाकू से हम निशान लगाते जाएंगे सबी जग है और इसको दो भाग में हम डिवाइड कर लेंगे जहां जहां हमने चाकू लगाया है वहां धागा लगा लेंगे और अपनी तरफ धागे को किछते जाएंगे इसके हम भाग कर पाएंगे अलग अलग देखिए बहुत ही आसानी से ये कटकर तयार हो गया है और आप देख पार होंगे इस पे जाली बनी है तो बहुत ही अच्छे से ये बेक पी हुआ है अब हम इस पे सुगर सिरफ डाल लेंगे मैंने यहां तीन चमस दूद लिया है और देट चमस मैंने इसमें चीन ही एड़ की है आप चाहें तो दूद की जगे पानी भी ले सकते हैं इससे बहुत ही अच्छे से यह मोऊस्ट केक बनेगा पिल्कुल सोफ्ट और अंदर तक बिल्कुल मोऊस्ट केक बन कर तयार होगा और दूद लिया तो इससे बहुत ही ज़्यादा के लगे अब मैंने यहां क्रीम बनाई है क्रीम की वीडियो मैंने आप के साथ शेयर की है तो वहाँ जाके आप चेक कर सकते हैं बिना किसी बीटर के बिना किसी विप क्रीम के हमने यह क्रीम बना कर तयार की है तो इसे हम फैला लेते हैं अच्छे से spatula से फैला लेंगे या आपके पास बड़े वाला knife है क्यों भी डाल सकते हैं आप जैसे आपको पसंद हो आप वो यूज कर सकते हैं तो दूसरे वाली लेयर हम रख देंगे और उस पे भी हम दूद से अच्छे से ब्रश कर देंगे जिसे बहुत ही अच्छे से मौइस्ट हो जाएगा और उपर भी हम ऐसे ही क्रीम फैला लेंगे सकते हैं अब जो साइड पे हैं उस पे भी हम अच्छे से क्रीम लगा देंगे पाइपिंग बैग में डाल कर अगर आप क्रीम लगाएंगे तो बहुत ही आसानी से यह लग जाएगी बहुत ही आसानी से पूरी तरह से हम इसको लगा पाएंगे देखिए लगा दी है मैं हैं । यह को सखसे हैं । यह सबस्के Says क्म चाहें तो क्रीम में जिससे और 12ध हैं सुनदर नगेगा और मैंने यहां थोड़े से चौकलेट को मैंने कध्दूकस कर लिया है आप चाहें तो बड़े-बड़े स्क्रेप भी बणा सकते हैं तो इसको हम side में भी लगा देंगे cake के जिसे बहुत ही अच्छा ये सुन्दर cake लगेगा और कुछ मैंने यहाँ cherry ली हैं तो हम वो लगा देते हैं जिसे cake बहुत ही ज़्यादा सुन्दर लगेगा और खाने में एकदम tasty लगेगा तो लगा लेते हैं cherry देखी और अब जो chocolate strap है वो हम अंदर की तरफ भी इसमें डाल लेंगे चमत से जिसे और भी ज़्यादा ये सुन्दर लगेगा ऐसे ही आप black forest cake बना सकते हैं और इसे मैंने butter cream से बनाया है जो बहुत ही ज़्यादा soft मुह में गुल जाने वाली है और side में मैंने इसको decorate कर दिया है देखिए बिल्कुल छोटे-छोटे star मैंने side में लगा दिये हैं आप भी ऐसे ही cake बना सकते हैं एकदम आसानी से बिना oven के ही बहुत सारों के पास oven नहीं होता है तो बिल्कुल देसी तरीके से हमने कडाई में इसी बनाया है एकदम आसानी से आप भी ऐसे ही बना सकते हैं अगर वीडियो पसंदारी है तो धीर सारी लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने family में friend में अब केक बन गया है तो cut करना तो बनता है तो चली हम cut कर लेते हैं और cut करने से पता चल रहा होगा कि बहुत ही ज़्यादा soft moist एकदम spongy cake बनकर तयार हुआ है और chocolate सि और भी ज़्यादा ये tasty हो गया है आप चाहें तो caramel crunch भी इसमें डाल सकते हैं वो भी बहुत ज़्यादा tasty लगेगा और एकदम soft बना है तो आप भी ऐसे ही बनाईए खाईए और अपने experience में साथ share कीजिए वीडियो पसंदारी है तो डेर सारे like कीजिए share कीजिए अपने family मे friends में social sites पर आप इसी share कर सकते हैं मुझे Instagram पर और Facebook पर follow भी कर सकते हैं और देखिए आप देख पार होंगे एक तब moist cake बनकर तयार हुआ है तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए bye bye friends thanks for watching Merry Christmas to all